आप जानते ही होंगे कि कुछ फल ऐसे होते हैं जो फल के रूप में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं, लेकिन सूखने के बाद सेहत के लिए और गुणकारी साबित होते हैं। ऐसे ही एक फल के बारे में हम आज आपको बताने जा रहे हैं, जो है तो सूखा, लेकिन उसको खाने के कई सारे लाभ भी हैं। हम बात कर रहे हैं अंजीर की। इसे फल और ड्राई फ्रूट दोनों प्रकार से खाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले सबसे पुराने फलों में से एक अंजीर है। अंजीर एक ऐसा ड्राई फ्रूट है जिसका उपयोग अन्य ड्राई फ्रूट की तरह खाने में और मिठाई में तो लगभग नहीं के बराबर होता है, लेकिन औषधि के रूप में इसका यूज़ सफलतापूर्वक किया जाता है। इसलिए अंजीर के कई फायदे होते हैं। अंजीर में विटामिन, आयरन, कैल्शियम और फास्फोरस होता है, तो ये तमाम तत्व सेहत और शक्ति को बढ़ाने के लिए किया जाता है। सुस्ती और कमजोरी इसे खाने के बाद ही दूर हो जाती है। आपको बता दें, रोज़ एक अंजीर रात को आधा कप पानी में भिगोकर सुबह चबाकर खाने और इसके पानी को पीने से कुछ ही दिन में कब्ज़ से राहत मिल जाती है। गले में खराश है और खांसी भी है तो अंजीर को अच्छी तरह चबा चबा कर खाने से ये तकलीफ दूर हो जाती है। उसके बाद स्थायी रूप से रहने वाली कब्ज़ में अंजीर खाने से कब्ज़ दूर होता है। अंजीर के दो से चार फल खाने से पेट साफ होता है। अंजीर सांस की बीमारी के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। इससे फेफड़ों की शिकायत भी खत्म हो सकती है। नज़ला और जुकाम अगर पुराना हो चुका हो और दवाओं का इस्तेमाल से भी परेशानी दूर नहीं हो रही हो तो अंजीर खाकर देखें, आपको साफ फ़र्क महसूस होगा। साथ ही ये जोड़ों के दर्द, गठिया जैसे मरीजों के लिए भी एक ताकतवर औषधि है। इससे ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहता है, शरीर में खून बनने लगता है। इस तरह खून की कमी शिकायत भी दूर हो जाती है। आप दवाइयों से भी बच जाते हैं। सूखे अंजीर के टुकड़े और छिले हुए बादाम को गर्म पानी में उबाल लें। इसे सुखाकर इसमें दानेदार शक्कर, पिसी इलायची, केसर, चिरौंजी, पिस्ता और बादाम बराबर मात्रा में मिलाकर सात दिन तक गाय के घी में पड़ा रहने दें। रोज़ाना सुबह 20 ग्राम तक सेवन करें, इससे आपकी ताकत बढ़ती है। तीन चार सूखे अंजीर को शाम के समय पानी में डालकर रख दें। सुबह अंजीरों को मसलकर प्रतिदिन सुबह खाली पेट खाने से बवासीर दूर होता है। कम पोटेशियम और अधिक सोडियम लेवल के कारण हाइपरटेंशन की समस्या पैदा हो जाती है। अंजीर में पोटेशियम ज़्यादा होता है और सोडियम कम होता है, इसलिए ये हाइपरटेंशन की समस्या होने से बचाता है। सिरके या पानी में अंजीर के पेड़ की छाल की भस्म बनाकर सिर पर लेप करने से सिर का दर्द भी ठीक हो जाता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.